तो हाय स्टूडेंट्स, मैं विशाल आज के इस नए प्रोजेक्ट के वीडियो में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं। तो आज तक आपने हमारे साथ मिलके फेस रिकॉग्निशन भी बना लिया है, उसके अलावा आपने फ्लास्क में वेब डेवलपमेंट भी आप सीख रहे हो, है ना, हमारे साथ मिलके। लेकिन आज अपन थोड़ा सा कुछ अलग करेंगे। आज अपन थोड़ा इमेजेस के साथ खेलना स्टार्ट करेंगे। अब तक अपन ने सिर्फ रिकॉग्निशन वगैरह किया है, लेकिन आज अपन थोड़ा इमेज के साथ खेलेंगे। आज अपन करेंगे क्या, इमेज मेरे पास वही है जो मैं हमेशा यूज करता हूँ, ये बेबी की इमेज है। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप इस इमेज को कार्टून के अंदर कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, मींस इस इमेज का आप एक कार्टून वर्जन कैसे क्रिएट कर सकते हो। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। तो सबसे पहले पहले मैंने आपको पहले बताया कि इमेजेस के साथ साथ काम करने के लिए अपन यूज करते हैं सी वी टू। इसको इंस्टॉल कैसे करते हैं वो भी मैंने आपको बताया हुआ है कि आप टर्मिनल में जाओ और उसके अंदर आप लिख दो pip install python hyphen open C V और एंटर कर दो। इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम ये रहेगी, मैंने यहाँ पे इसमें स्पेस दे दिया तो स्पेस नहीं आएगा। तो अभी क्या है ना, इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं हूँ इसलिए मेरे ये इशू आ रहा है। बाकी अगर आप करोगे तो आपके इंस्टॉल हो जाएगा। तो देखो अपने को इमेज के साथ ये टास्क परफॉर्म करना है। तो सबसे पहले पहले तो मैं क्या करूंगा, इस इमेज को इंपोर्ट करूंगा। तो इमेज को इंपोर्ट करने के लिए मैं I M G variable बनाया, उसके बाद में C V two dot I M read, I M read बोले तो इमेज को रीड करो। कौन सी इमेज को रीड करो, baby dot J P G. इस इमेज को आप रीड कर लो और अगेन इसको मेरे को इसके अंदर देना पड़ेगा, अदरवाइज ये इसको रीड नहीं कर पाएगा, ठीक है। अदरवाइज एज ए पाथ इसको ट्रीट नहीं करेगा। एक बार मैं इस इमेज को डिस्प्ले करके देख लेता हूँ। तो C V two dot I M show, I M show means image को शो करो और किस इमेज को शो करो, तो उसके लिए सबसे पहले पहले अपने को देना है विंडो नेम। तो विंडो नेम मैं देता हूँ आउटपुट और यहाँ पे मैं इमेज को दे दूंगा जो कि अपनी I am जी। उसके अलावा मैंने आपको यहाँ पे बताया था C V two dot wait की, वेट की आपकी क्या बोलती है कि मेरे को कब तक वेट करना है इस इमेज, मतलब इस कोड में मेरे को पॉज होना पड़ेगा ना इमेज को शो करने के बाद। तो जीरो का मतलब हो गया आप हमेशा वेट ही करते रहोगे क्या मैं कोई की प्रेस की कि नहीं की मैंने कीबोर्ड में से, ये बेसिकली उस चीज़ का वेट करता है। और मैं यहाँ पे कर दूंगा C V two dot destroy all windows. ये क्या बोलेगा कि चेक करेगा कोई की प्रेस की कि नहीं की, अगर प्रेस कर दी की तो फिर ये डिस्ट्रॉय ऑल विंडोज कर देगा। अब मैं इस प्रोग्राम को एक बार रन कर लेता हूँ। तो हाँ, मेरे पास मेरी इमेज है वो आ चुकी है। अब सिंपल मेरे को इस पे करना क्या है, अब इसको कार्टून के अंदर कन्वर्ट करना है। तो चलिए अपन अब वही करते हैं। तो मैं इसको क्लोज करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। तो अपन हमेशा की तरह अब क्या करेंगे, इसके अंदर इसको इमेज को ग्रे स्केल में कन्वर्ट करेंगे। तो मैं लिख दूंगा ग्रे I am जी यानी ग्रे इमेज, और उसके लिए मैं क्या करूँगा C V two, C V two dot C V T colour, और कलर मेरे को क्या करना है इसके अंदर सबसे पहले पहले मेरे को इसमें सोर्स देना है। तो सोर्स मेरी ऑब्वियस चीज़ें इमेज है, ये मैंने इमेज का इसमें सोर्स दे दिया कि भाई मेरी ये इमेज है, इसी के ऊपर आपको काम करना है। एंड then मेरे को इसके अंदर इसके नेक्स्ट पैरामीटर्स देने हैं। तो मैं अगेन यहाँ पे आता हूँ और कॉमा लगाया मैंने, और कॉमा लगाने के बाद मैं इसके अंदर दे दूंगा किस स्कीम के थ्रू करना है, तो C V two dot colour B G R to grey, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, एक नीचे एक और इमेज शो कर दूंगा जो कि मेरी कौन सी रहेगी, ये ग्रे इमेज रहेगी ना। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ आउटपुट टू और यहाँ पे ग्रे स्केल इमेज, तो ग्रे I am जी। अब यहाँ पे मेरे को मेरी ग्रे स्केल इमेज और शो होएगी। तो आप देख सकते हो मेरे को दोनों इमेज शो हो रही है। तो अब मैं क्या करूँगा, इस इमेज को थोड़ा सा ब्लर करूंगा ताकि मैं इसके ऊपर काम अच्छे से कर सकूँ, क्योंकि ऑब्वियस सी चीज़ है ना, जब इमेज कार्टून में कन्वर्ट होती है वो थोड़ी सी ब्लर भी रहती है ना। तो मैं यहाँ पे करूंगा ये ग्रे टी नहीं आएगा, यहाँ पे जी आर वाई आएगा ना, ग्रे। हम्म, तो अब मैं करूंगा यहाँ पे।
ब्लर आईएमजी। अब इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, सी वी टू में देखो तीन चार टाइप के ब्लर्स होते हैं। एक आपका गाउशियन ब्लर होता है, आपके पास कई ब्लर होते हैं, तो मैं यहाँ पे मीडियन ब्लर यूज़ करूंगा, है ना, मीडियन ब्लर। ये आपके पास अलग-अलग एल्गोरिदम्स होती हैं इमेज को ब्लर करने के लिए, तो आप उनको यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे ये मीडियन ब्लर यूज़ कर रहा हूँ, आप आगे देख लेंगे, पर जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकते हो, इसमें कोई इशू नहीं है। तो सबसे पहले पहले मेरे को इसमें इमेज देनी पड़ेगी, तो मैं सबसे पहले पहले इसमें इमेज दूंगा। तो मैं यहाँ पे इसके अंदर इमेज दे देता हूँ, अपने जो ग्रे इमेज की है ना, तो ग्रे इमेज हो गया। उसके बाद इसके अंदर स्केल देना पड़ता है, कर्नल साइज, है ना, कि आप किस स्केल के अंदर इसको ग्रे करना चाहते हो। तो मैं इसमें छः दूंगा कि मेरे को छः के, अ, स्केल के अंदर इसको ब्लर करना है। अब बस आउटपुट टू के अंदर मैं आपको ब्लर इमेज दिखा देता हूँ ना, और मैं इसको रन करता हूँ। तो ये कुछ इशू दिया है मेरे को, लेट मी सी क्या इसमें इशू है। तो यहाँ पे अपने को इशू जो है वो मिल चुका है कि ये कर्नल साइज है ना, ये डिवाइडेड बाय टू होना चाहिए और इसका जो आंसर है वो वन के इक्वल होना चाहिए, मतलब इसके अंदर ऑड नंबर चाहिए। तो मैं ऑड नंबर सेवन दे देता हूँ और अब अगेन मैं इसको रन करता हूँ तो ये देखो इमेज ब्लर हो चुकी है, देख सकते हो आप, इमेज ब्लर हो चुकी है। तो मैं एक, एक छोटा सा काम क्या करता हूँ यहाँ पे आपको साथ के साथ वो दूसरी इमेज भी दिखा देता हूँ ना, ग्रे इमेज भी आपको दिखा देता हूँ ताकि आप अच्छे से कंपैरिजन कर पाओ। अब अगेन मैं इसको रन करता हूँ तो आप देख सकते हो कि ये मेरे पास दोनों इमेज है, दोनों, एक तो आउटपुट टू तो है मेरी ब्लर्ड इमेज और आउटपुट थ्री मेरे पास है ग्रे स्केल इमेज। तो आप देख सकते हो दोनों में ब्लर अप्लाई हो चुका है, काफी इमेज को ब्लर कर दिया है। अब सिर्फ इसके अंदर कलर को मैशअप करना है। इमेज ब्लर करते ही ऑटोमेटिक कार्टून जैसी हो गई। अब इसके अंदर कलर फिल करना है, तो देखिए अपन कलर फिल करते हैं ताकि इसको अपन कार्टून बना सकें। तो कलर फिल करने के लिए मैं सबसे पहले पहले क्या करूंगा, इमेज के एजेस को फाइंड करूंगा, है ना। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एजेस, ठीक है। तो एजेस फाइंड करने से क्या होगा, मेरे को एज मिल जाएंगे, वहां पे मैं कलर को फिल करूंगा, जिससे क्या हो जाएगा कि इमेज कार्टून में कन्वर्ट हो जाएगी। क्योंकि कार्टून इमेज में क्या होता है, बेसिकली आपके जो एजेस होते हैं ना वो थोड़े से चेंज होते हैं। तो उसके लिए मैं यूज़ करूंगा C V two dot adaptive thresh, adaptive thresh. हम्म, ये आपका एक, अ, मेथड होता है जिसमें सबसे पहले पहले मेरे को सोर्स देना है, तो सोर्स मेरी ब्लर इमेज है। उसके बाद मेरे को मैक्सिमम वैल्यू देनी है, तो मैक्सिमम वैल्यूज़ मैं देने वाला हूँ इसके अंदर। कोई भी नॉन जीरो वैल्यू दे सकते हैं, तो इसमें आप नीचे ये होवर करके इसमें देख भी सकते हो आप कहाँ कहाँ कौन कौन सी वैल्यू दे सकते हो, है ना। तो मैं यहाँ पे दूंगा C V two dot, adaptive thresh C, तो मैं ये इसके अंदर वैल्यू दूंगा, ठीक है। ये इसमें बाय डिफ़ॉल्ट होती है। मैं यहाँ पे जो थ्रेशिंग का मेथड है वो यूज़ करूँगा, थ्रेश बाइनरी, थ्रेश बाइनरी। उसके बाद मेरे को यहाँ पे इनका टाइप देना है तो वो नाइन नाइन दे देता हूँ, ठीक है। और ये बेसिकली कांस्टेंट वैल्यूज़ हैं, इनके साथ आप एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो। ये टोटली आपका कांस्टेंट है कि आपको किस लेवल पे इमेज को ब्लर करना है। यहाँ आप सात की जगह नौ दे के देख लो, या फिर फाइव दे के देख लो, या थ्री दे के देख, देख लो। ये टोटली आपके सामने मैंने पहले सिक्स दिया, सिक्स में फेल हुआ, मैंने सेवन दे के देखा। तो ये टोटली वैल्यूज़ पे डिपेंड करता है आप कौन सी वैल्यू देते हो। अगर मैं इस वैल्यू को फाइव रखूंगा तो इमेज कम ब्लर होएगी। तो ये टोटली आपकी एक्सीडेंटल वैल्यूज़, आप इनके साथ आराम से खेल सकते हो, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे करता क्या हूँ, आउटपुट फोर करके एजेस भी दिखा देता हूँ कि आपके पास एजेस किस तरीके के आए हैं। तो मैं यहाँ पे अब आपको एजेस भी दिखा देता हूँ। तो लेट मी रन अगेन। तो यहाँ पे एक छोटा सा मेरे पास इशू आया है in the line number eight, which is this.
लेट मी सी यहाँ पे क्या इशू है। ये बैड आर्गूमेंट के लिए बोल रहा है कि मैंने इसके अंदर इसमें बैड आर्गूमेंट दिए हैं। तो बेसिकली यहाँ पे मैंने कलर का पेन छोड़ दिया, तो यहाँ पे कलर और आएगा कि मैक्सिमम कलर मेरा 255 है, ठीक है। और यहाँ पे इमेज भी मेरे पास ग्रे इमेज ही आएगी, क्योंकि इमेजेस जो इसके एजेस हैं वो मेरे को ग्रे इमेज में से निकालने हैं, ना कि ब्लर्ड इमेज में से निकालने हैं। ब्लर इमेज के अंदर थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो अब मैं इसको रन करता हूँ। तो अभी आप देखो इसको आउटपुट 4 में आप देख सकते हो, इसको काफ़ी सारे इसके अंदर एजेस मिले हैं। तो अपन इसके ऊपर काम करते हैं। अब आपने एजेस देख लिया, अब इसमें एजेस के ऊपर आप कलर मिक्सिंग का काम करते हैं अपन। हाँ, तो अब कलर निकालना है ना, क्योंकि कलर तो ऑब्वियसली जो ओरिजिनल इमेज में से फिल करेंगे। अभी खुद के कस्टम कलर कैसे बनाते हैं वो मैं आपको सिखाऊँगा, टेंशन मत लो उस चीज़ के ना, वो नमपाई का पार्ट है। तो यहाँ पे सी वी टू डॉट एक फिल्टर आता है, हाँ ये, ये वाला अपने पास फिल्टर होता है, इसके अंदर बेसिकली अपने को सोर्स देना पड़ेगा। तो अब अपने को यहाँ पे क्या करना है, कलर निकालना है। अब कलर में ऑब्वियस चीज़ अपन ग्रे स्केल इमेज नहीं देंगे, वो क्यों नहीं देंगे मेरी बात को समझना। ग्रे स्केल इमेज में तो वैसे कलर नहीं है, उसमें तो कलर है ही नहीं ना, तो अपने को वहाँ से तो कलर पर निकाल नहीं सकते। तो अपन यहाँ पे कलर निकालेंगे इमेज में से। तो यहाँ पे इमेज में से मैंने कलर निकाला और उसके बाद इसमें दे रहा है ये सिग्मा कलर, सिग्मा कलर, इसको 255 कर दो। अगेन ये कुछ आपकी एक्सीडेंटल वैल्यूज हैं जो मैंने कैलकुलेट की है, आप भी इनके साथ चेंज कर करके देखो। ये सबसे बढ़िया चीज़ है, आप इन वैल्यूज को चेंज कर करके देख लो, आपको और भी चीज़ें समझ में आएंगी, है ना। तो अभी मेरे को करना क्या है, सिंपल इसको अब, अब कार्टून में चेंज करना है, क्योंकि कार्टून में चेंज करने के लिए मेरे को क्या क्या चाहिए था, कलर चाहिए था, कलर मेरे को यहाँ से मिल गया। एजेस चाहिए थे क्योंकि एजेस के साथ मेरे को खेलना है, वो मेरे को मिल गया। इमेज को ब्लर कर लिया ताकि थोड़ी इमेज कलर कार्टून जैसी लगी, वो काम भी मेरा हो गया। अब सिर्फ मेरे को यहाँ पे कार्टून में कन्वर्ट करना है, तो मैं यहाँ पे कार्टून करके एक वेरिएबल बना ही लेता हूँ, ठीक है। अब इसमें मैं क्या करूँगा, सी वी टू डॉट मैं करूँगा यहाँ पे बिट वाइज एंड। अब ये क्या है बिट वाइज एंड, अब ये एक लॉजिकल ऑपरेशन होता है आपका, इसको मैंने अच्छे से समझा हुआ है Python के ऑपरेटर्स की वीडियो के अंदर बिटवाइज एंड क्या होता है, लेकिन इमेजेस के साथ थोड़ा करना मुश्किल होता है, इसलिए सी वी टू इसका डायरेक्ट अपने को फंक्शन दे देता है कि आप इसके साथ ये काम करो। तो यहाँ पे दो सोर्स चाहिए कि किन दोनों दो इमेजेस के बीच में आपको ये करना है। तो मैं करूँगा कलर टू कलर के बीच में करूँगा मैं, है ना, कि मैं दोनों कलर के बीच में बिटवाइज एंड कर दूंगा और उसके बाद मैं यहाँ पे मास्क पास करूंगा ना। मास्क का मतलब होता है कि किसके ऊपर उसके बाद आपको इसको अप्लाई करना है ना, इन इस कलर के कॉम्बिनेशन को। तो मेरे को करना है एजेस के ऊपर अप्लाई करना है, क्योंकि एजेस मेरी क्या है, उस इमेज के एजेस मेरे पास निकल के आए, तो मैं उस एजेस के ऊपर इसको अप्लाई कर दूंगा। अब मैं अगेन इसको शो कर देता हूँ नीचे आके आपको। मैं लाइन को डुप्लीकेट कर रहा हूँ वैसे कंट्रोल डी करके, ये मेरा शॉर्टकट बनाया हुआ है, आप भी ऐसे शॉर्टकट बना सकते हो वी एस कोड के अंदर। आपके मोस्ट प्रोबेबली कंट्रोल डी नहीं काम करेगा, आपका जो पहले से इसमें शॉर्टकट होगा वो काम करेगा। मैंने कंट्रोल डी इसलिए किया है क्योंकि एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर अपन कंट्रोल डी यूज करते हैं, तो वो आप कर सकते हो, तो उसमें कुछ इशू नहीं है। और आपको नहीं पता है कि उसको कैसे करते हो तो मेरे को बता देना, मैं वो भी सिखा दूंगा। तो मैं यहाँ पे ये कार्टून देता हूँ, अब मैं इसको रन करता हूँ क्योंकि मैंने कार्टून वाली इमेज को भी शो करवा दिया। तो मेरे को छोटी सी एरर मिली है, तो वो मेरे को मिली है इस फंक्शन के अंदर कि इसके अंदर मैंने क्या किया है, इसको चार, चार आर्गूमेंट चाहिए और मैंने इसको एक ही दिया है। तो देखता हूँ मैं क्या इशू इसमें। तो यहाँ पे अगेन मैंने एक चीज़ मिस कर दी है, वो है कर्नल साइज। तो मैं यहाँ पे 7 दे देता हूँ ना, नहीं वो यहाँ पे नहीं, नहीं, नहीं इसके अंदर मैंने मिस किया, तो इसके अंदर देना पड़ेगा मेरे को कर्नल साइज। तो कर्नल साइज मैं यहाँ पे 7 दे देता हूँ, सेवन कॉमा, और अब मैं इसको रन करता हूँ। तो अभी आप देखो ये मेरे पास इमेज है, तो ये मेरी इमेज है जो कि मेरे कार्टून में कन्वर्ट हो चुकी है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रहा है ना कि यार ये ब्लर्ड इमेज नहीं यूज़ हुई है, तो ये थोड़ा कम कार्टून दिख रहा है। तो मैं देखता हूँ क्या इशू है, क्यों नहीं हो रहा इतना। तो अभी आप देखोगे मैंने एजेस जो फाइंड आउट किए ना वो ग्रे इमेज में किए हैं, और इसलिए बेसिकली इशू है, है ना, क्योंकि एजेस इसको ग्रे इमेज में से मिलेगा, ब्लर इमेज में से एजेस निकाल लेता हूँ, क्योंकि अब यहाँ पे क्या होगा, मेरे को जो एजेस है वो थोड़ी ब्लरी सी टाइप्स की मिलेगी। तो वहाँ पे देखते हैं अब क्या इस प्रोग्राम का परफॉर्मेंस होता है। तो अब देखो क्या शानदार इमेज, मतलब अब कार्टून जैसी लग रही है। तो this is how you can create any like image को कार्टून के साथ आप कन्वर्ट कर सकते हो, है ना। अब ये इमेज कार्टून जैसी लग रही है, तो मेरे को आशा है कि आपको समझ में आएगा कि इमेज को कार्टून में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अगेन आप इस प्रोग्राम को लाइव कैमरा के लिए भी बना सकते हो, तो अगर वो करना है तो उसके लिए वैसे मैंने बताया हुआ है कैसे करते हैं, वो एज आप होमवर्क लीजिए, वो मैंने कहाँ पे बताया हुआ है, वो सिंपली आपको लाइव कैमरा से रीड करना और उसको कन्वर्ट कर देना। उसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है सेपरेट फेस रिकॉग्निशन का, जिसमें आप लाइव कैमरा के थ्रू कैसे इमेज कैप्चर करते हो मैंने बताया था। तो आप उसको देखिए, उसकी हेल्प से आप इसको करिए और मेरे को आप सबमिट कीजिए टेलीग्राम की मास्टरमाइंड कम्युनिटी के अंदर। उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन करके मेरे को आउटपुट सबमिट करवाइए। मैं देखता हूँ क्या क्या आपके साथ इशूज़ हैं उसके अंदर, और अगर आपको कुछ प्रोग्राम में एरर आती है तो मैं आपको उधर बता दूंगा। तो मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि इमेज को कार्टून के अंदर कैसे कन्वर्ट करते हैं, है ना। और अभी आप यहाँ पे एक चीज़ देखोगे कि ये कुछ अलग ही मेरे प्रोग्राम में इंपोर्ट हो गया। तो मैं ये बेसिकली क्या है, अभी क्या है ना, वी एस कोड भी काफ़ी इंटेलिजेंट हो गया है, तो ये क्या करता है ऑटोमेटिकली इंपोर्ट लगा देता है। तो मेरे को सी वी टू डॉट लिखना पड़ेगा, है ना। अगर मैं सी वी टू डॉट नहीं लिखता हूँ ना तो, तो ये वी एस कोड करता क्या है कि उसको इंपोर्ट कर लेता है। तो ये किस तरीके से काम किया है, वो लाइन क्या थी वो भी मैं आपको समझाऊंगा बहुत जल्द। और ये एक टर्टल कलर, इसका तो प्रोग्राम में कोई यूज़ नहीं है तो मैं इसको भी हटा देता हूँ। ये सारी चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा बहुत ही जल्द। अपन ने जैसे मैंने बताया फंक्शंस कवर कर लिए हैं, तो बहुत ही जल्द मैं आपको खुद का कस्टम मॉड्यूल बनाना भी सिखाने वाला हूँ, तो कनेक्टेड रहिएगा। और ये वीडियो आपको कैसा लगा मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। और इस वीडियो के अंदर आप आगे और प्रोजेक्ट्स में क्या-क्या चीज़ें देखना चाहते हैं वो ज़रूर हमें मेरे को मेंशन करके बताना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं प्रोजेक्ट्स वो बनवाऊँ जो आपको पसंद है। मेरे को पसंद है वो तो मैं वैसे ही बनवाऊंगा, लेकिन आप जो चाहते हो वो भी मैं आपको बना के दिखाऊँ। तो इसलिए आपको करना ये है कि अब आपको कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स चाहिए वो मेरे को नीचे कमेंट डाउन करके बता देना। Thank you so much.